परसों परसों ताजगी बरी हवा गल्ती कर दिए गल्ती कर दिए सही बात सर जुका करके आपका आधर करता हूँ मोदी जी की फेर और लवली योजना आई है मैं जानता हूँ अरे बोलने दो भाई नए एंपी उडुची ले रहे जहां देखो इंटरनेट में देखो पपरशे जितने शांदार विचार रखते हैं जी टीवी में देखो पपरशे बहुत स्टड़ी कर का मन रेगा मन रेगा चीजे समझने में बड़ा समझ जागा अच्छी बात बिलिए यह से थोड़ा मार दीजे हाता कुछ बाते ऐसी है थोड़ा समार दीजे अब आपकी बात सही है स्पीकर मैडम उमर तो बढ़ती है लेकिन समझ नहीं बढ़ती है उस्पारी स्शारी स्षारी स्वारी उतलो मनोगंजन भी करवाते हैं इस गोन बड़े पारफुल आगमी है नरेंदर मोजी जी मैं आपके साथ 1000% सहमत हूँ सुनने के आदर बाइटे बाइटे है जेएनियू में कनईया खड़ा होता है 20 मिनट का भाशन देता है मैंने भाशन सुना 20 मिनट में उसने हिंदुस्तान के खिलाफ एक शब नहीं कहा एक शब नहीं कहा उसको आपरेस्ट करते हो सारवजनी गीवन में हम सब लोग आंसरेबल है कोई भी विखने हमें सवाल पूछ सकता है पूछने का उसका हक है लेकिन कुछ है जो जवाब दे नहीं है नहीं उनको कुछ कहने की किसी की ताकत है मैं घटना का सरफ जिक्र करना चाहता हूं और आप लोग लगाए रश्या के राश्ट प्रमुक सिमान कुष्षेव जब स्टालिन की मुर्ति हो गई वो उनके साथ ही थैं तो स्टालिन की मुर्ति के बाग ये जहां जाते थे कुष्षेव स्टालिन की बड़ी आलोचना करते थे तो एक बार एक सभागरू में कुष्षेव अपनी बात बता रहे थे और स्टालिन को उन्होंने जम करके अपना ही पुर्व के नेता को उनके मुर्ति के बाद धोट कोसा एक नौजवान खड़ा हो गया पीशे से उसे का मिश्षे कि शो मैं आपसे सवाल पूछ राचाथा हूँ बोले आप स्टालिन को इतनी गालियां दे रहे हूं इतना बदनाम कर रहे हूं उसके विज़र जब वो जिन्दा थे आप उनके साथ काम करते थे तब आपने क्या किया और कुछ पर के बाद कुछ ने कहा जिसने सवाल खड़ा किया है वो ज़र खड़े हो जाओ वो खड़े हो गए उन्होंने कहा तुम्हें जवाब मिल गया तुम जो आज कर पा रहे हो स्टालिंग के जवाने में मैं चाहता था लेकिन नहीं कर पाता था और इसलिए इसको समझने में देर लगेगी लेकिन इसमें कोई बदाम काम नहीं आएगी आपको तो साहिद थोड़ा समझा जाएगा औरों के लिए मैं नहीं कह सकता आप जेनियू और रोहित वहमिल्ला के पीछे क्यों पड़े हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि वो गरीब है क्योंकि वो कमजोर है क्योंकि वो दलित है क्योंकि वो आदिवासी है और आप चाहते हो कि हिंदुस्तान में गरीब वर्ग आदिवासी वर्ग आगे ना बड़े पीछे का पीछा रहे हैं यह वास ही है कि आप बड़े सीना तान करके कह सकते हो कि मोदी जी चुनाओं में भाशन करना अलग चीज है तुम कहते हो गरीबी फटाओंगे लेकिन तुम्हें मालूम नहीं हम कौन है अरे हमने गरीबी की जड़े इतनी जमादी है इतनी जमादी है मोदी तुम उखड जाओगे लेकिन उखड इसे उखड नहीं पाओगे इस बात का कोई इंकार नहीं करेगा कि इस देश के साथ साल के इक आरकाल में अगर हम गरीबों का भला कर पाये होते हैं तो आज मेरे देश के गरीबों को मिट्टी उठाने के लिए गद्दा ठोदने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ा He told the Congress President that he had solved the Naga Land problem. And the most important question, where has this accord gone now? Bangla Desh Seema का विबाद सुल्या आप कह सकते हैं देखो हमने अगर हमारे कारकाल में कर दिया होता तो मोदीय तुमारा एचिमेंट कहा होता है तो तुमारा ली आमने छोड़के गए ते आपकी कितो देने Making India का बब्बर शेर तियार किया काले रंग का बब्बर शेर उसके अंदर देखो तो घड़ी जैसा चलता हो जहाँ देखो इंटरनेट में देखो बबर शेर टीवी में देखो बबर शेर मोदी जी का बास्टन चुनो बबबर शेर जाने ऐसा क्यों है कि हम लोग अपने देश की इमेज ऐसे बनाते हैं जैसे हम बीक का कटोरान लेकर के निकले हो और जब हम खुद ऐसा क्यान तो दूसरे लोग यही बात और ज्यादा चिक कर के कहते हैं। और ज्यादा मजबूती से कहते हैं, यह मैंने कह रहा हूँ, सिमत इंद्रा गांधी कह रही है। लिसन टू राजनाथ सिंग जी, लिसन टू अडवानी जी, लिसन टू शुश्मा स्वराज जी, लिसन वो यहां है नहीं, मगर मेरा बाशन सुनेंगे, लिसन टू यूर एंपीज, लिसन टू आस अक्रॉस ताइल है, लिसन टू अक्रॉस टू आइल है। पर उपदेश कुशल बहु तेरे, जे आचर ही ते नर्न गहने रे। दूसरों को उपदेश देने की कुशलता वाले तो बहुत सारे लोग है। परंतु जो खुद वैसा आचर्ण करें, वैसे लोगों के संख्या बहुत कम है। उपदेश सुनता रहा हूं, सला सुनता रहा हूं। आलोचना जिल का रहा हूं आलोचना से ज्यादा आरोप सह रहा हूं ये सब चल रहा है और मुझे क्या हुआ है कि चौदा साथ के काम काफी कुछ मैं इससे जीना सिख चुका हूँ इससे जीना सिख चुका हूँ हमारे देश के सम्मानिय प्रधान मंतरी डक्टर मनमोन सिख जी अमेरिका में थे अमेरिका के राश्पती के साथ उनका बाइलेटन टाक होना था देश के सम्मानिय नेता थे हिंदुस्तान की कैबिनेट जिसमें फारुक अब्दुला साथ बैठते थे एंटरी साथ बैठते थे सरत परवार साथ बैठते थे इस देश के गमानिय वरिष्ट अनुभवी नेता बैखते थी उस cabinet ने जो नेड़े किया उस नेड़े को 27 सितंबर 2013 पत्रकार परिशद में फार दिया गया था अपनों से बड़ों का मान सम्मान आदर